नमस्कार and I welcome you to World Affairs. मैं हूं prashant dhawan. Now recently Bharat ने एक कमाल का जियोपॉलिटिकल मूव चला है जिससे ना xi jinping ना shehbaz sharif भारत में आएंगे। यहां पर आप देख पाओगे india ने sco summit को फिजिकली होस्ट करने का प्लान कैंसिल कर दिया है। सब sco countries को कह दिया है कि वर्चुअली समिट अटेंड करो, मतलब कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए समिट हो जाएगा। और ये मैं आपको बता दूं, टाइमिंग के हिसाब से, टाइमिंग सब कुछ होती है, टाइमिंग के हिसाब से एक परफेक्ट डिसीजन है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ग्लोबल टाइम्स ने रिसेंटली क्या कहा है, sco का समिट वर्चुअली करने से india को क्या बेनिफिट मिलेगा, बहुत कुछ यहाँ पे आपको जानने को मिलेगा। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि बोला तिनुबू, ये नाम आजकल बहुत ही ज़्यादा न्यूज़ में है। आपको बताना है कि ये व्यक्ति हाल ही में प्रेसिडेंट बन चुका है किस कंट्री का। ये है यहाँ पे आपकी option, South Africa, Nigeria, Zimbabwe, Djibouti. Important देश है, लिखेगा इसके बारे में कमेंट सेक्शन में, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के एंड में। ऑलराइट, now यहाँ पे आप देख पाओगे ये है member countries Shanghai Cooperation Organisation के। India, Pakistan, China समेत कई देश यहाँ पे आपको मेंबर मिलेंगे। अब इस बार 2023 में जैसे आपको पता है भारत sco summit को होस्ट कर रहा है। G20 summit को अलग से होस्ट करेगा india, वो अलग से होगा, मगर sco summit को होस्ट करने की जो जिम्मेदारी थी ये भी भारत की थी। और इसी वजह से रिसेंटली pakistan को मौका मिल गया india में आके कश्मीर का इशू रेस करने का। आप सबको याद होगा sco का देखिए बहुत से समिट होते हैं, लीडर्स के अलग से समिट होते हैं, मतलब कि जहाँ पे xi jinping, modi ji होंगे उसका अलग से समिट होता है, उसके अलावा डिफेंस मिनिस्टर के समिट होते हैं, फिर विदेश मंत्रियों के भी समिट होते हैं। जो विदेश मंत्रियों का समिट था वो आप सबने देखा रिसेंटली goa में हुआ था और कंप्लीट केओस मच गया। pakistan के विदेश मंत्री आए, india में आकर क्वेश्चन रेज करने स्टार्ट कर दिए कि G20 summit Kashmir में क्यों होस्ट कर रहे हो, ना इनका G20 से कुछ रिलेशन, कश्मीर india का इंटेग्रल पार्ट है। और इस इशू को लेकर ना इन्होंने खूब स्टेटमेंट्स दी और फिर ये भी कह दिया कि जी आर्टिकल 370 को वापस लाओ। india को कैटेगोरिकली बोलना पड़ा कि wake up and smell the coffee, article 370 अब वापस ना आता, it is history. मगर pakistan को ये जो इशू है एक बड़े फोरम पे उठाने का मौका मिल गया। उसके बाद हमने ये भी देखा कि china के विदेश मंत्री india के समिट से होकर pakistan में गए और pakistan में खड़े होकर बिलावल भुट्टो के साथ कश्मीर का इशू फिर से रेस कर दिया। अब india के लिए देखिए ये बहुत ही एनोइंग था। एनोइंग मैं इसलिए कहूँगा क्योंकि देखो G20 summit की जो मीटिंग है ये रिसेंटली कश्मीर में हुई, 100% सक्सेस के साथ। गिनती के 3 कंट्रीज ने मीटिंग को अटेंड नहीं किया, सऊदी अरेबिया, टर्की, china. बाकी 17 कंट्रीज जो G20 की मेंबर हैं उन्होंने इस समिट को अटेंड किया। बहुत ही खूबसूरत इमेजेस यहाँ से निकल के आई और इस टॉपिक पर मैं वीडियो भी बना चुका हूँ कि कश्मीर बॉयकॉट बुरी तरीके से फेल कर गया था। Now meeting तो india की सक्सेसफुल थी, मगर बिना वजह ना pakistan जैसे कंट्री को हमारे देश में आकर ये सब इशू उठाने का मौका मिल गया सिर्फ sco की वजह से। अगर ये sco का समिट का इशू ना होता ना, तो ये सब प्रॉब्लम्स भी सामने ना आती। और अभी तो देखिए भारत के सामने एक बड़ा चैलेंज ये भी था कि जुलाई के महीने में जब sco का एक फिजिकल एक समिट होना था, जहां पर xi Jinping, Shehbaz Sharif समेत पुतिन, वेरियस वर्ल्ड लीडर्स को india में आना था, तब और ज़रा प्रॉब्लम हो सकती थी। आप इमेजिन करके देखिए, pakistan की आज के समय इंटरनेशनल कम्युनिटी में कोई रिस्पेक्ट इतनी है नहीं, बैंकरप्ट कंट्री है। अब डेमोक्रेसी का जो थोड़ा बहुत ये खेल खेलते थे वो भी खत्म हो चुका है। ओपनली इनकी आर्मी एक ऑपोजिशन पार्टी को डिस्ट्रॉय कर रही है, डिसमेंटल किया जा रहा है उसको। इंटरनेशनल कम्युनिटी बिल्कुल चुप है, यूरोपियन यूनियन, यूएस सब बिल्कुल चुप है। ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं दुनिया को ना pakistan से कुछ उम्मीद ही नहीं है। तो ऐसे कंट्री का पीएम जिसके पास खोने को कुछ है नहीं, वो india में आकर अनाप शनाप भी बोलता, कश्मीर का इशू रेस करता। चाहे sco में कश्मीर का इशू रेस करने का कोई प्रावधान है नहीं, मगर ये कश्मीर के बारे में बोल देते, G20 के बारे में बोल देते, इनके सपोर्ट में china भी कुछ कह सकता था। तो हम लोग ना sco की वजह से इन कंट्रीज को एक मंच दे रहे थे कि हमारे देश में आकर आप कश्मीर का इशू रेस करो। और बीच में हमने देखा कि भारत में कई पत्रकारों ने यह भी लिखा कि india क्या sco में टाइम वेस्ट कर रहा है, I mean SCO में रहकर फायदा भी क्या मिलता है। ये सवाल जेन्युइनली india में रेज होने शुरू हो गए थे। मगर एक डिप्लोमेट कौन होता है? एक डिप्लोमेट होता है जो सबसे ज़्यादा बढ़िया सोल्यूशन निकाले एक ट्रिकी सिचुएशन का। एक इमेच्योर कंट्री होता वो सीधा sco को छोड़ देता, हम sco को ज्वाइन नहीं करेंगे, नहीं नहीं ये तो। india ने एक बहुत ही अच्छा स्टेप चला है। india ने कहा है कि देखो समिट होगा मगर वर्चुअली होगा, अपने अपने कंट्री में रहो। मतलब shehbaz sharif pakistan में रहेंगे, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए वहां पर जो मर्जी बोलना है बोल लो, आर्टिकल 370, कश्मीर, ये नहीं हुआ वैसा नहीं हुआ, कोई उसको ज़्यादा मीडिया कवरेज नहीं मिलेगी। नहीं तो आप इमेजिन करके देखो, pakistan के पीएम india में आ रहे हैं, अपने आप में इंडियन मीडिया बहुत ही अटेंशन देता, इनसे काफ़ी सवाल पूछे जाते, ये हमारे ही मीडिया का यूज़ करके india के अगेंस्ट स्टेटमेंट देते। तो सारी पॉसिबिलिटी जो है वो कैंसिल हो गई है और india अभी भी sco का पार्ट बना हुआ है। ना एक तो हमने pakistan को बिना वजह india की सॉइल को यूज़ करने का जो मौका इनको मिलता कि हमारी धरती पे आके ये कश्मीर का इशू रेस करते, ये इनसे छीन लिया। दूसरा ना हमने china को एक चिंता दे दी है। आज के समय मैं आपको बता रहा हूँ, इनका सरकारी मीडिया एक ही टॉपिक पर बार बार आर्टिकल्स पब्लिश कर रहा है, इनके जियोपॉलिटिकल थिंकर्स एक ही बात को बार बार मेंशन कर रहे हैं, नेटो प्लस। india कभी भी नेटो प्लस का मेंबर बन जाएगा। यहाँ पे आप देख पाओगे ग्लोबल टाइम्स का आर्टिकल है, यूएस वूज india. वू करना होता है कि किसी को आकर्षित करो, अपनी तरफ लेके आओ। US woos India to join NATO plus ahead of Modi Biden meeting.
china लिटरली सांस रोक कर बैठा है कि नेटो प्लस में इंडिया आएगा या नहीं आएगा। अगर इंडिया नेटो प्लस का पार्ट बन गया, china के जियोपॉलिटिकल थिंकर सीधा देखेंगे xi jinping की तरफ और इनको खुद ही कहेंगे गलवान करने की क्या ज़रूरत थी, बिना बात पे इंडिया के अगेंस्ट जो बॉर्डर पे सोल्जर्स डिप्लॉय कर दिए हैं ये करने की क्या ज़रूरत थी। अब देखो इंडिया प्रॉपरली नेटो प्लस का मेंबर बन गया है। तो इस चीज़ को लेकर बहुत ही ज़्यादा नर्वसनेस है china में। और china की देखिए नर्वसनेस होनी भी चाहिए, क्योंकि जो मीटिंग का पैटर्न है ना, ये china के लिए बहुत ही चिंताजनक है। जून 5 को आप देखोगे यूएसए के जो डिफेंस सेक्रेटरी हैं, इनके रक्षा मंत्री या मान लीजिए लॉयड ऑस्टन, ये भारत में आएंगे, राजनाथ सिंह से मिलेंगे और ये इनका 7वां इंडो पैसिफिक टूर होगा। और इसमें बात की जाएगी कि इंडिया यूएस की पार्टनरशिप को, डिफेंस पार्टनरशिप को और आगे कैसे ले जाया जाए। फिर modi जी यूएस जाएंगे, यूएस में जाकर ये बात कंफर्म है कि India US fighter jet engine deal confirm हो जाएगी। उसके बाद नेटो प्लस पर आगे प्रोग्रेस हो, इसके चांसेस भी बहुत ही ज़्यादा है। यहाँ पे आप देख पाओगे china का सरकारी मीडिया खुद ही लिखता है, the possibility of India's closer cooperation with NATO in the future can not be ruled out, but for now India is wary of being pushed into a direct confrontation with China by the US, even if China-India relations at a low ebb due to border standoff. और साथ ही साथ इस आर्टिकल के एंड में इन लोगों ने ये भी मेंशन कर दिया है कि अगर इंडिया एक साइड चूज कर लेता है, मतलब कि इंडिया नेटो मैकेनिज्म का पार्ट बन जाता है जैसी अब बातचीत चल रही है, तो इससे एक बहुत ही बड़ा चैलेंज खड़ा हो जाएगा in regional organisations like Shanghai Cooperation Organisation and its relations with China and India. तो china ये जानता है कि sco पर बहुत ही बड़ा इम्पैक्ट आएगा अगर इंडिया नेटो प्लस को ज्वाइन कर लेता है। और इंडिया का जो ये निर्णय है कि sco ठीक है, कोई इतना बड़ा समिट नहीं है, अपनी वर्चुअल मीटिंग से कर लेते हैं, ठीक है, जबकि ऐसा तो है नहीं कि फिजिकल मीटिंग इंडिया होस्ट नहीं कर सकता या कोई कोविड का इशू है। अब वो सब बातें खत्म हो चुकी हैं, दुनिया काफ़ी आगे बढ़ चुकी है, रिसेंटली विदेश मंत्रियों की मीटिंग हुई है। तो अभी देखिए china आने वाले समय में बहुत कॉशियस रहेगा और इंटरेस्टिंग होगा देखना कि इवेंचुअली नेटो प्लस को लेकर भारत सरकार क्या निर्णय लेती है। वैसे मैं आपको बता दूं, modi गवर्नमेंट का सबसे परहैप्स बड़ा डिसीजन होगा फॉरेन पॉलिसी में नेटो प्लस को ज्वाइन करना या ना करना, क्योंकि जो भी इंडिया यहाँ पर करता है इसका एक बड़ा इम्पैक्ट होगा भारत की विदेश नीति पर, इवन भारत की सिक्योरिटी पर आने वाले 10 से लेकर 20 सालों तक। तो देखना होगा इवेंचुअली होता क्या है, but for the time being India ने sco का जो स्टेटस है ना, इंपॉर्टेंस है, कम करके बहुत ही अच्छा मैसेज सेंड किया है china को। Now finally वापस आते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ, in which country was Bola Tinubu sworn in as the president? तो सही आंसर यहाँ पे है ऑप्शन बी नाइजीरिया। यहाँ पे आप देख पाओगे अफ्रीकन देश है नाइजीरिया, ऑयल रिच कंट्री है, इंडिया इससे ऑयल भी परचेज करता है।
तो यहाँ पे जो नया प्रेसिडेंट बना है, it matters to India, तो याद रखिएगा ये टॉपिक न्यूज़ में है। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे SSC, UPSC, bank, आप परचेज कर सकते हैं unacademy के क्वालिटी कोर्सेज। कमेंट सेक्शन में जाइए, पिन कमेंट में यहाँ पे आपको मिलेंगे link. For example let's say आपको प्रिपेयर करना है upsc के एग्जाम के लिए, तो upsc के लिंक पर यहाँ पर करिए क्लिक और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे unacademy का UPSC कोर्स। बट जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं, don't ever pay these prices. Simply यहाँ पर कोड डालिए PD10 and the prices will start falling and you will be able to save a lot of money. So use the code PD10 and save money. और इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening. May the gods watch over you.